व्रत में हमसे कुछ ज़्यादा तामझाम नहीं होते, इसलिए हम सभी सोचते हैं कि कुछ इजी और आसान रेसिपीज़ मिल जाए हमें, जो जल्दी से बन जाए। इसलिए मैं आज आप सभी के लिए पांच झटपट से बनने वाली रेसिपीज़ लेकर आई हूँ। एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाने जा रहे हैं sabudana chilla. Sabudana chilla बनाने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर एक कप साबूदाना लिया है, जिसको मैंने रात भर भिगो लिया था। यहाँ पर मैं मोटे वाला साबूदाना यूज़ कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो उबले हुए आलू। अगर आपको आलू कम पसंद है तो आप एक आलू डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ अदरक। अदरक को मैंने कस लिया है। थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया, एक चम्मच नींबू का रस, सेंधा नमक। व्रत में हम सेंधा नमक खाते हैं इसलिए सेंधा नमक यूज़ करें। थोड़ा सा धनिया पाउडर, एक चौथाई कप सिंघाड़े का आटा। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर कर उनका एक डो बना लेंगे। आप चाहे तो इस डो में थोड़ा सा मूंगफली का पाउडर भी डाल सकते हैं, इससे जो हमारा चीला है वो बहुत क्रिस्पी बनेगा। सभी को इकट्ठा करके एक साथ एक डो बना लेंगे और थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। ये देखिए हमारा डो बनकर तैयार हो चुका है। अब इसको छोटी छोटी लोई बना लेंगे। यहाँ मैं एक शीट ले रही हूँ, प्लास्टिक शीट, उसको ऑयल से ग्रीस करा है और एक छोटी सी लोई रखी है, उसको अच्छे से हाथों से बेल लिया है। अगर आप प्लास्टिक यूज़ नहीं करना चाहते तो अपने हाथों पर तेल लगाकर और लोई को थोड़ा बीच में रखकर उसे अच्छे से फ्लैट कर लें। तो चलिए अब इसे पका लेते हैं। एक पैन में थोड़ा सा घी या ऑयल लगा लें और अब इसे पैन में रख देंगे और दोनों साइड से ऑयल लगाकर सेक लेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखें। ध्यान रहे जो ये वाला चीला है ना, ये जो हमारे नॉर्मल चीला होते हैं बेसन वाले चीले, उनसे थोड़ा ज़्यादा टाइम लेता है पकने में। मेरा यह चीला बनकर रेडी हो चुका है और अब इसे मैं प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और बाकी के चीले भी इसी तरह से बना लेती हूँ। आप इसे गर्मा गर्म व्रत की चटनी और दही के साथ सर्व करें। चटनी के लिए मैंने हरा धनिया, पुदीना और दही को पीसा है। इसी तरह मैं अपना दूसरा चीला भी बना लेती हूँ। तो व्रत में खाने वाले चीला को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगा और बनाना भी बहुत आसान है, एकदम से झटपट बनने वाली रेसिपी है। यह मेरा दूसरा चीला भी बनकर रेडी हो चुका है। अब हम दूसरी डिश बना लेते हैं, sabudana vada. Sabudana vada बनाने के लिए मैंने एक कप साबूदाना लिया है, जिसे मैंने रात भर भिगो लिया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो उबले हुए आलू, थोड़ा सा कसा हुआ अदरक, थोड़ी सी हरी मिर्चें, नमक स्वाद अनुसार। व्रत में सेंधा नमक यूज़ करते हैं तो सेंधा नमक ही डालें। थोड़ा सा कड़ी पत्ता जिसको मैंने बारीक काट लिया है, थोड़ा सा नींबू का रस। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लें।
अब हमारा ये वड़ा का डो तैयार हो चुका है। अब हाथों को ग्रीस करें और छोटी छोटी बॉल्स बना लें और हथेलियों पर रखकर थोड़ा फ्लैट कर लें और सेंटर में होल कर लें। जब तक सारे वड़ा बनकर तैयार होते हैं, हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। ये हमारे सारे वड़ा फ्राई होने के लिए रेडी हैं। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। अब मैं ऑयल में सारे वड़े डाल देती हूँ। ध्यान रहे वड़ा को कच्चा ना पलटें, अदरवाइज़ वड़ा जो है वो हमारा टूट जाएगा। वड़ा को पहले एक साइड से सिकने दें, तभी वड़ा को पलटें। ये देखिए हमारा वड़ा एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। मैं बाकी के सारे वड़ा पलट लेती हूँ। आप इन वड़ा को बनाकर और जिपलॉक पाउच में डालकर फ्रिज में भी रख सकते हैं और जब आपको खाने हो तब निकाल कर फ्राई कर लें बस। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें, लो फ्लेम पर वड़ा जो है बहुत टाइम लेगा पकने में। अब मेरे सारे वड़ा बनकर तैयार हो चुके हैं, एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है मैंने। अब चलती है नेक्स्ट रेसिपी की ओर, aloo lachha. Aloo lachha बनाने के लिए मैंने दो आलू लिए हैं। आलू को मैंने कच्चा ही लिया है, बॉयल नहीं किया है, उनको मैंने कद्दूकस में कर लिया है। अब मैं आलू को पानी से धो लेती हूँ। इससे क्या होगा, जो आलू में स्टार्च है वो सारा निकल जाएगा। आलू में से सारा पानी निकाल दें। अब आलू में एक चौथाई कप सिंघाड़े का आटा डालें। इसके बाद हम इसमें सेंधा नमक डाल देंगे और साथ में ही थोड़े से हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ कड़ी पत्ता डाल देंगे। थोड़ा सा नींबू का रस डाल दें, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दें। अगर आप व्रत में जीरा खाते हैं तो भुने हुए जीरे का पाउडर भी डाल सकते हैं और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा aloo lachha फ्राई होने के लिए रेडी है। ऑयल को गर्म कर लें और जो हमने aloo lachha बैटर रेडी किया था वो सारा इसमें डाल दें। मिक्सचर को बनाने के लिए पानी का इस्तेमाल ना करें क्योंकि आलू में मॉइस्चर रहता है तो वो मिक्सचर अपने आप ही कंबाइन हो जाता है। मैंने सभी aloo lachha डाल दिया है इसमें। गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखें, लो फ्लेम पर इसे ना सेकें। सभी aloo lachha को गोल्डन फ्राई होने तक तल लेंगे। यह aloo lachha बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में एकदम सुपर क्रंची है क्योंकि इसमें आलू जो लिया है वो बारीक लिया है एकदम और आलू पकने के बाद, सिकने के बाद एकदम क्रंची हो जाता है। और दूसरा इसमें सिंघाड़े का आटा डाला है तो उससे भी बहुत क्रंचीनेस आती है। अगर आपने यह रेसिपी अभी तक ट्राई नहीं किया तो एक बार यह रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए मेरे सारे aloo lachha बनकर रेडी हो चुके हैं और अब मैं इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और व्रत की चटनी के साथ सर्व करें। अब हमने फ्राई रेसिपीज़ तो बना ली है, अब कुछ लाइट सी रेसिपी बना लेते हैं। मसाला makhana बनाने के लिए मैंने दो चम्मच ऑयल लिया है, आप घी भी ले सकते हैं। थोड़े से कड़ी पत्ता लिए हैं, थोड़े से बादाम डाल रही हूँ। आप बादाम की जगह चाहे तो मूंगफली दाना भी यूज़ कर सकते हैं। और बादाम को अच्छे से रोस्ट कर लें।
बादाम रोस्ट हो चुके हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो हरी मिर्च, जिनको मैंने लंबा काट लिया है। ध्यान रहे गैस का फ्लेम लो ही रखें, अदरवाइज़ जो हमारे बादाम हैं वो जल जाएंगे। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप makhana. makhana को पाँच सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर रोस्ट होने दें। makhana को थोड़ा भुनने में समय लगता है, इसलिए थोड़ा इसे भुनने दें अच्छे से। आप इसमें काजू भी डाल सकते हैं, काजू भी बहुत टेस्टी लगता है। हमारे makhana भुनकर रेडी हो चुके हैं और अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक स्वाद अनुसार। व्रत में सेंधा नमक ही खाएं। अब इसमें डालें थोड़ी सी लाल मिर्च। अगर आप लाल मिर्च नहीं खाते हैं तो इसको ना डालें, और अगर आप काली मिर्च खाते हैं तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं थोड़ी सी। आप सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और धीमी आंच पर इसे पका लेंगे। makhana को पकने में थोड़ा समय लगता है, तो इसलिए इसे अच्छे से पकने दें। गैस का फ्लेम लो ही रखें। हाई फ्लेम पे मखाने जो हैं वो जल जाएंगे। अब makhana मसाला को मैं निकाल लेती हूँ। आप चाहे तो इसे बनाकर एक एयर टाइट कंटेनर में रख भी सकते हैं और चाय के साथ खा सकते हैं। नेक्स्ट Recipe है पोटैटो फ्राई। बहुत ही सिंपल Recipe है। पोटैटो फ्राई बनाने के लिए एक पैन में एक चम्मच ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म होने दें। आप चाहे तो घी भी ले सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा धनिया, थोड़े से कड़ी पत्ता। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा कटा हुआ अदरक। व्रत में हींग वगैरह तो नहीं खा सकते, इसलिए अदरक अपनी डाइट में ज़रूर यूज़ करें। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो बॉयल्ड आलू, जिनको मैंने उबाल कर छील लिया और पीसेस में कट कर लिया है। अगर आपको मूंगफली अच्छी लगती है तो आप इसमें थोड़े से मूंगफली दाना भी डाल सकते हैं। मूंगफली दाना को पहले डालकर उन्हें रोस्ट कर लें और आप सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा नींबू का रस। नींबू का रस आलू में बहुत टेस्टी लगता है। थोड़ी सी लाल मिर्ची, आप लाल मिर्ची की जगह हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, सेंधा नमक और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। और आलू को जब तक भुनेंगे जब तक उनका कलर चेंज ना हो जाए। अब मैं इसमें लास्ट में ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च। हमारा आलू फ्राई बनकर तैयार हो चुका है। नवरात्रि भी आ चुके हैं, तो आप एक बार यह रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। एकदम इजी Recipe है और खाने में भी मज़ेदार लगती है। सभी रेसिपीज़ में कोई तामझाम नहीं किया है मैंने। सभी Recipe का सामान आपको घर में आसानी से ही मिल जाएगा, तो एक बार यह रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपीज़ अच्छी लगी तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें।